हेलो दोस्तों स्वागत है आपका बॉर्ड प्रस्रों यूट्यूब चैनल में आज हम बात करेंगे रिलीज होने वाली सल्मान खान के अब तक की सबसे जबर्दस्त फिल्म भारत के बॉक्सर्स प्रोडिक्शन के बारे में जी हाँ दोस्तों बहुत सारे लोगों ने फिल्म वॉक्सर्स प्रेडिक्शन के बारे में वीडियो बनाने का रिक्वेश्ट किया था तो चलिए आगे बढ़ते हैं पर इसे पहले फिल्म की थोरी जानकारी ले लेते हैं सबसे पहले आपको बता देगे यह फिल्म रिमेक है 2014 के साउट कोरियन फिल्म ओडे टुमाई फादर और इस फिल्म के अन्य मुख्य किर्दार है केट्रिना कैफ तबू सुलील ग्रोवर दिशा पतनानी और जैकी श्रॉफ रिल लाइफ प्रोडक्शन्स और सल्मान खान फिल्म्स के प्रोडक्शन में बनी इस फिल्म को डिस्ट्रिब्यूट किया है ए ए ए फिल्म्स ने और निदिशक और लेखक है अली अबबाज जफर सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसे सक्सेस्फुल फिल्मों के बाद अली अबबाज जफर और सल्मान खान का ये तीसरा कॉम्बिनेशन होगा इस फिल्म में मुख्य किर्दार भारत के कई सारे किर्दार देखने को जो कि इस फिल्म के स्क्रीन प्ले को मजबूत रखेगा तो ज्यादा देव ना करते हुए चले फिल्म के बॉक्स प्रडिक्शन की और पर इससे बहले कल लीजे चैनल को सब्सक्राइब और नॉटिक्वेशन बेल को दिवाईए ताकि आब बॉलिर की कोई भी अप्डेट् लगाए बैठे हैं और एक्सपेक किया जा रहा है कि ये फिल्म लोगों को बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा और इस फिल्म के ट्रेलर को भी लोगों ने बहुत ही ज्यादा पसंद किया है ट्रेड एक्सपर्स का मानना है कि फिल्म जैसा भी हो अपने फर्स डे में फिल्म 40 करोर आराम से पार कराग करलेगा और बहुत ही ज़ल्दी यह फिल्म 200-300 करोर आराम से क्रॉस करलेगा तो दोस्तो आपको क्या लगता हैं क्या यह फिल्म बॉल्क बस्तर हीट हो पाएगा नीचे कमेंस में जरूर बताए और यह भी झाल झाल